jharkhand में एक बेटी को अपने पसंद के लड़के से प्रेम करना, उसके साथ शादी करने के सपने देखना कितना भारी पड़ सकता है, ये उस लड़की ने भी नहीं सोचा होगा। समाज को झकझोर कर रख देने वाला एक वाकया हुआ है jharkhand के लोहरदगा जिले के कुड़ू थाना क्षेत्र के सलगी गांव में। एक बेटी के साथ अमानवीय कृत्य करते हुए उसके सर को मुंडन कर दिया गया। एक महिला की, एक लड़की के लिए जो सबसे प्रथम कह सकते हैं कि श्रृंगार जो होता है, जो नेचुरल उसका जो श्रृंगार है, वो उसके घने लंबे बाल होते हैं। एक बालिग लड़की को विवाह की, जिस लड़की की उम्र हो गई है, उस लड़की के सर को मुंडन कर दिया गया। इस घटना को अंजाम देने वाला कोई और नहीं बल्कि उस लड़की के अपने सगे संबंधी थे। लड़की के माता-पिता, उसके भाई और चाचा थे। दरअसल लड़की का जो परिजन है उनका आक्रोश इस वजह से लड़की का साथ हुआ क्योंकि लड़की अपने बगल के गांव के रहने वाले दूसरे जात के लड़के से प्रेम करती थी, उसके घर पे बराबर आना जाना करती थी। परिवार के लोगों ने डांट डपट की, लेकिन लड़की बावजूद इसके प्यार में पड़कर या नादानी में लगातार उस लड़के का घर जाया करती थी। कुछ ग्रामीणों ने परिवार को इस बात की जानकारी दे दी कि आपकी बेटी उस गांव में उस लड़के के घर में है। इसके बाद आक्रोशित जो परिजन थे वो अपने सगे संबंधियों को लेकर तकरीबन 15-20 की संख्या में उस गांव गए और उस घर से, उस प्रेमी के घर से लड़की को खींचते हुए बाल पकड़कर अपने गांव में लेकर आए। गांव में लाकर उसे बेरहमी से बांधकर मारपीट किया लड़की के साथ। इसके बाद लड़की को के सर को मुंडन कर दिया। इसके बाद भी गांव वालों का और जो परिजन है उनका जब गुस्सा ठंडा नहीं हुआ तो उन्होंने लड़की के सर पे चूना रगड़कर लड़की को जूते चप्पलों की माला पहनाकर पूरे गांव में घुमा दिया। इस अमानवीय कृत्य के बाद लड़की अवसाद की शिकार हो गई, मानसिक रूप से बीमार हो गई है। कुछ लोगों ने, कुछ समाजसेवियों ने इस घटना की जानकारी कुड़ू थाने को दी। कुड़ू थाना की पुलिस जब पहुंची तो गांव वाले और जो लड़की के जो परिजन हैं उनकी मिली भगत हो गई।
हम यही बताना चाह रहा था, जैसे समाज कहता है, समाज के मतलब हमारा जो बेटी रहेगा चाहे इनका बेटी रहेगा, उनका हम सिर का बाल नहीं मुड़ सकते हैं सर। उसका कोई दूसरा दंड दे सकते हैं लेकिन बाल नहीं मुड़ सकते हैं उसके, क्योंकि उसका श्रृंगार है, लड़की जात का श्रृंगार है। इसको हम चप्पल जूता नहीं पहना सकते हैं, बाल नहीं मुड़ सकते हैं। हाँ, उसका समझाने का एक रोल तरीका है, उसका किस तरह हमारा बेटी को अपना कैप्चर में रखें कि हमारे लाइनअप में आवे, कि उसको हम अपराध करके कोई दूसरा दंड दे दें।
जानकारी करने से लड़की को यहाँ पर ही जो उलार लोहरा के बेटा आकाश लोहरा है, उसके द्वारा ये लोग को प्रेम प्रसंग चल रहा था दो तीन चार साल से। उसके बाद में एक बार मीटिंग करके दो बार, तीसरा बार में ये लोग गया, उसके बाद में ये लोग कुछ नहीं होगा कह के ले आया। लाने के बाद में यहाँ पता चल रहा है कि आज की नहीं सही से कर दिया।
और सब ने एक स्वर में कहा कि ऐसी कोई घटना यहाँ नहीं हुई है। हालांकि जब पुलिस के तरफ से दबाव बनाया गया तब परिजन इस बात को कबूला कि हाँ, लड़की के साथ मारपीट किया, उसके सर को मुंडन करवा दिया गया है, उसके सर को मुड़वा दिया गया है। लेकिन उन्होंने इसके लिए तरह तरह के बहाने बनाए। उन्होंने कहा कि लड़की जब छोटी थी उस वक्त एक मनीता था कि उसके सर को मुंडन करना है, उस वक्त नहीं करवा पाए तो इस वजह से अभी लड़की का सर मुंडन करवा दिए।
अच्छा, अभी कहाँ है बच्ची?
बच्ची को ही मतलब थोड़ा सा माइंड उसका आती है तो उसको झुरवाने ले गया
महुआ टोली के कर घर है?
मारपीट हुआ है उसके साथ, मारपीट हुआ है।
हैं? मारपीट नहीं किए हैं।
हम्म, क्या किए उसके साथ?
कहाँ हम लोग कुछ किए हैं?
कुछ तो हुआ है। बाल उल भी छील दिया गया है, नखून कबाड़ दिया गया है, नखून कबाड़ दिया गया है।
हाँ। हैं? नाखून तो नहीं कबाड़ा है।
हम्म, क्या क्या किए?
बाल उल छिला गया है।
हाँ, बाल उल छिला गया।
मारपीट भी बहुत किया गया है।
मारपीट ज़्यादा नहीं किए हम, अथी मतलब हल्का फुल्का तो मारे, हम ही मारे और अपना माँ मारे।
हम्म हम्म हम्म। तो ज़बरदस्ती अगर कुछ हो रहा है तो वो उचित नहीं है ना। लड़की अगर सियानी है तो उसके साथ अगर इस तरह से दबाव बना के उसको मारपीट किया जाए इतना।
ऐसा तो हम लोग दंडित नहीं किए, हम लोग लाए प्रेम से।
उसके बाद जिस तरह की बातें आ रही, जैसा देखा जा रहा है, बाल मोड़ दिया गया, क्या यही सामाजिक दंड है आपकी?
भैया हम लोग नहीं थे वहाँ, लड़का लोग था खाली। समझे
आगे क्या कहना चाहेंगे आप?
आगे क्या कहेंगे हम लोग तो भाई अपना सामाजिक जो है रीति रिवाज के अनुसार हम लोग इसको विवाह करेंगे।
हालांकि कुड़ू थाना की जो पुलिस पहुंची थी उनका यही कहना है कि चूंकि इस मामले को लेकर ना ही कोई एफआईआर दर्ज कराई गई, ना ही कोई सीसीटीवी फुटेज या कोई अन्य वीडियो जो अमूमन अन्य जगहों पर जो वायरल हो जाती है, लेकिन यहाँ गांव वालों की सहमति से ऐसा पूरे मामले को इतने सुनियोजित ढंग से किया गया कि ना तो कोई वीडियो वायरल हो सकी, ना ही किसी ने वीडियो या फोटो लिया। लेकिन Deswa News की टीम उस जगह पे पहुंची, उस गांव में पहुंची, उस लड़की के परिजनों से बात की, स्थानीय लोगों से बात की। Deswa News सबसे पहले इस खबर को दिखा रहा है। हालांकि Deswa News की दिखाए गए खबर का आ, क्या कुछ असर होता है, क्या कार्रवाई होती है, ये तो भविष्य बताएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, एक लड़की के साथ आखिर इस तरीके का अमानवीय कृत्य करना कहाँ तक जायज़ है? अगर लड़की गलत थी तो उसे समझाने के दूसरे तरीके हो सकते हैं। Deswa News समाज की हर बुराइयों को प्रमुखता से उठाता रहा है। बने रहे Deswa News के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। Deswa News के लिए jharkhand से मैं अशोक कुमार।
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।